नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CHAUHAN ACADEMY में। काफ़ी दिन से बच्चे कह रहे थे कि सर ये जो पुलिस की रैंक होती है, और कुछ बच्चे होते हैं नहीं समझ में आता उनके कि पुलिस की रैंक और इसको जो धाग रिबन होता है क्या डिफरेंस होता है और क्या प्रमोशन सिस्टम होता है। तो थोड़ा सा चलिए एक प्रकार से जनरल नॉलेज भी हो जाएगी और साथ में जान पाएँगे कि इंडिया में पुलिस सिस्टम कैसा है। तो देखिए दो प्रकार के कैडर हैं, एक है स्टेट पुलिस कैडर, एक है आईपीएस कैडर। इसको दोनों को समझिए बात को। स्टेट पुलिस कैडर का मतलब ये हुआ किसी भी राज्य की पुलिस की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, जैसे यूपी है, एमपी, बिहार, झारखंड, किसी भी, दिल्ली की बात नहीं कर रहा मैं, ध्यान रखेंगे आप चीज़, ठीक है। तो हम अगर इसकी बात करें तो आ, हम बात करते हैं कि इस पे जैसे हमने बात की, मान लीजिए यूपी की बात की, एक उत्तर प्रदेश एक बड़ा सा स्टेट है उसको लेते हैं, एमपी के लेते हैं। तो वहाँ पर जब कोई चुना जाता है पुलिस, तो सबसे पहले उसकी रिक्रूटमेंट हमने मान लीजिए कर लिया उसको कांस्टेबल से। कांस्टेबल के बाद वो बनेगा क्या आपका हेड कांस्टेबल, उसके बाद बनेगा मतलब पहले सीनियर कांस्टेबल, फिर सीनियर कांस्टेबल, फिर हेड कांस्टेबल। मतलब यहाँ पर देखें आप, ये है कांस्टेबल, ठीक है, ये जो आपका मतलब सबसे नीचे लेवल से शुरू होती है, फिर उसके बाद वो बनता है क्या, हेड कांस्टेबल या सीनियर कांस्टेबल। सीनियर कांस्टेबल में दो धागे, दो फीते लगे होंगे ऐसे करके ये, इसके बाद होगा सीनियर कांस्टेबल, ये होता है। इसके बाद जब प्रमोशन होता है तो बनता है एएसआई। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आपके अंदर यहाँ जाने के, एंट्री जाने के कई सारे लेवल होते हैं। कुछ स्टेट में ये तो पहले होता ही है, दूसरा यहाँ होता है, तीसरा यहाँ होता है, चौथा यहाँ होता है, ठीक है, पांचवा ये, मतलब मैं बता रहा जो जो बता रहा हूँ समझिए। एक एंट्री पॉइंट ये है, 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 एक एंट्री पॉइंट ये है। कैसे समझाता हूँ, कांस्टेबल आप बनते हैं तो यहाँ चुने जाते हैं, या कुछ जगह पर हेड कांस्टेबल सीधे निकलती वैकेंसी यहाँ चुने जाते हैं, या एएसआई कंप्यूटर पे यहाँ निकलती वैकेंसी, एएसआई कंप्यूटर टेक्निकल होती है ध्यान रखें, और एसआई ये होती है सब इंस्पेक्टर। उसके अलावा ये है DSP, deputy superintendent of police, ठीक है, ये निकलती भर्ती, तो मतलब ये पीसीएस के थ्रू, पीएससी के थ्रू होती है। तो ये इधर से इधर की ओर ये पीएससी के थ्रू जा रही है, और इधर की जो जा रही है पीएससी मतलब स्टेट पुलिस ही होती है, लेकिन उसे पीएससी नहीं लेके कोई अब उसका इधर एग्जाम कंडक्ट कराता है। अब होता ये है, ये आप ये देखिए यहाँ पर ये जो रेड और ब्लू कलर की जो आपको ये दिख रही है, इसे कहते हैं बैंड। ये बड़ा फर्क है इसमें। बैंड के साथ एक स्टार ये कहलाता है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, बैंड के साथ दो स्टार कहलाता है सब इंस्पेक्टर, और बैंड के साथ तीन स्टार कहलाता है इंस्पेक्टर। अब इंस्पेक्टर और डीएसपी में अंतर क्या है?
है तो दो तीन, दोनों में तीन स्टार, अंतर यह है कि इस पे बैंड नहीं है, मतलब ये जब बैंड हट जाता तब आदमी डीएसपी बनता है, डीएसपी को हम एसीपी भी कहते हैं, ठीक है। तो कई लोग क्या करते हैं, थ्री स्टार अगर मतलब डीएसपी को देखते हैं, देखते हैं तो ये रिबन को ध्यान नहीं देते, उनको लगता है क्या ये टीआई है, टीआई नहीं है, ये क्या है, एसीपी है या डीएसपी कहलाता है। अच्छा, अब डीएसपी के बाद आपका प्रमोशन होता है किसमें, एएसपी के लिए एक अशोक स्तंभ लगता है जिसे कहते हैं additional superintendent of police ASP, और उसके बाद होता है सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस एसपी। और ये होती है आखिरी स्टेट में अगर कोई चुना जाता है, मान लीजिए कोई एसआई चुना जाता है तो उसकी आखिरी मंजिल यहाँ तक पहुँचती है या कि यहाँ तक पहुँच करके वो क्या हो जाता है, रिटायर हो जाता है, ठीक है। इसका आखिरी पड़ाव यही होता है। और इसके बाद जब स्टेट पुलिस में आपका कैडर में कोई अगर मान लीजिए डीएसपी चुना गया तो डीएसपी चुने जाने के बाद डीएसपी कई बार मतलब चल चला भी जाता है आगे, आईजी तक भी, आईजी डीआईजी तक भी पहुँच जाते हैं, ऐसा नहीं है। वो तो डिपेंड करता है उनके वर्क पर, वर्क प्रोफाइल पर और किस प्रकार का वहाँ पर प्रमोशन सिस्टम है, है ना। तो ये रहा आपका स्टेट का, तो आप समझ गए बात कोई, स्टेट में क्या होता है। अच्छा, अब कोई आईपीएस बनता है तो उसको कैसा, तो अब आईपीएस में एक चीज़ बड़ी अच्छी है कि देखिए अगर कोई व्यक्ति कांस्टेबल बनता है तो यहाँ तक आते आते बेचारा रिटायर हो जाता है, कोई एसआई बनता है तो यहाँ तक आते आते रिटायर हो जाता है, ठीक है। ये ज़्यादा ज़्यादा गया तो एसपी बहुत ज़्यादा ज़्यादा, ठीक है। या और जो कोई डीएसपी बनता है तो यहाँ से जाता है और यहाँ से जाने के बाद वो मतलब आपका एसएसपी तक या डीआईजी तक जाते जाते वो भी रिटायर हो जाता है। लेकिन अब आईपीएस की अगर बात करें तो आईपीएस सबसे पहले जब आईपीएस प्रथम वर्ष में बनते हैं ट्रेनिंग पीरियड में, तो अंडर ट्रेनिंग में इनके पास तीन चीज़ें होती हैं, समझे बात को। पहले साल ये से एक स्टार लगते हैं, इसे कहलाता है असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट, ठीक है। दूसरे साल भी कहलाता है दो स्टार लगते हैं, ये तब भी कहलाता है असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट। तीसरे साल में लगभग जब इसके बाद ये चला जाता है तब कुछ दिन के लिए बनता है सुपरिटेंडेंट, मतलब डी वाई सुपरिटेंडेंट, मतलब डीएसपी या इसे हम कहते हैं एसीपी। उसके बाद इसको चार्ज दिया जाता है इनको एएसपी का, additional superintendent of police SP का, और कुछ ही दिन के बाद इनको पास चार्ज मिल जाता है इस एसपी का। एक्चुअली आईपीएस का मतलब यही है, ठीक है, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। तो ये सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, अब देखिए एक साल दो साल, ठीक है, एक दो तीन साल दो साल रहेगा रहेगा, कुल मिला करके पाँच छः सात सात, पाँच से छः साल के अंदर ये यहाँ सीधे पहुँच जाएगा। देखिए कितनी रफ्तार है। उसके बाद हर पाँच से दस साल के अंदर इसका प्रमोशन फिक्स है। उसके बाद ये बनेगा एसएसपी, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, ठीक है, या जिसे कहते हैं सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, ठीक है, सीनियर ग्रेड में चला जाएगा। उसके बाद प्रमोशन होगा डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल, मतलब डीआईजी में। उसके बाद प्रमोशन होगा इंस्पेक्टर जनरल में, और उसके बाद प्रमोशन होगा डीजीपी में या एडिशनल डीएस डीजीपी जिसे कहते हैं, ये कहलाता है सबसे आखिरी पोस्ट। यहाँ तक जाते जाते रिटायर हो जाता है। तो जो टॉप का हेड का ऑफिसर होता है आईपीएस कैडर या किसी स्टेट पुलिस का, जो टॉप में होता है वो ये है, ठीक है। तो ये रही एक हायरार्की, किस प्रकार से इनका प्रमोशन और किस प्रकार इनका सिस्टम चलता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और आपकी एंट्री पॉइंट ये भी है, ये ये भी है, ये भी है, ये भी है, और ये भी है, और ये भी है। यस, अगर आप ग्रेजुएट हैं और यूपीएससी की तैयारी करने का मादा रखते हैं और जानते हैं कि सब चीज़ों से और उसके प्रिपरेशन कर सकते हैं और अपने अंदर एक जज्बा है, यार देखो जो भी करते हैं सब इंसान ही करते हैं, अगर जज्बा है, सही गाइडेंस है, सही डायरेक्शन है और अभी आप ग्रेजुएट हैं, सिर्फ ग्रेजुएट हैं और ग्रेजुएशन या की कर रहे हैं ट्वेल्थ में, फर्स्ट ईयर में है, अगर आपके अंदर है कि यस मुझे ये सारे सितारे और अशोक स्तंभ अपने कंधे पे लगाने हैं, तो अपनी प्रिपरेशन आज से ही शुरू कर दीजिए। याद रखिए, दिल में इरादे हों तो इंसान कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। फिर ये आईपीएस बहुत बड़ी चीज़ नहीं, बस अपने दिल में नेक इरादे हों और साथ में खुद से वादा हो कि कुछ भी हो जाए मुझे करना है और इस लक्ष्य को प्राप्त करना है, तो आप डेफिनेटली आप आईपीएस प्राप्त कर सकते हैं। और नो डाउट हिंदुस्तान में अगर मैं पर्सनली किसी जॉब को अगर बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ या किसी जॉब को, वैसे तो मैं सभी जॉब को पसंद करता हूँ, लेकिन नहीं कहते जिसे देख कर पैशनेट होता है ना आईएएस ना आईआरएस ना आईएफएस, कुछ नहीं, only and only IPS, Indian police service. मज़ा आता है, पता नहीं मतलब सुनकर के एक जुनून सा आ जाता है, खून दौड़ने लगता है, ठीक है। और इन सब चीज़ों का मतलब देख कर इसका जो भी है दैट्स मतलब ऑसम, राइट। मैं जब डिपार्टमेंट में था तो मुझे आईपीएस का तो मौका नहीं मिला बनने का, है ना, अभी तक तो। बट मैं मैं कोशिश ज़रूर, मैं भी एक सोचता हूँ दिमाग में, दिल में कि एक दिन आईपीएस की यूनिफॉर्म मुझे भी लगाना है। तो ये समझ रहे हैं बात को कि जब मैं एक टीचर हूँ, ठीक है, इसके पहले पुलिस डिपार्टमेंट वर्क कर चुका हूँ, तो मुझे अच्छे से पता है कि जब मैं इस डिपार्टमेंट में था तो एक आईपीएस की क्या वैल्यू होती है और आईपीएस क्या चीज़ होता है, ठीक है। तो आप भी अगर इसी प्रिपरेशन चाहते हैं so you must do this one, और आपको करना चाहिए, चाहे आप हिंदी मीडियम के हैं, चाहे आप इंग्लिश मीडियम के हैं, चाहे आप दिल्ली के हैं, चाहे आप मुंबई के हैं, चाहे आप एमपी के हैं, चाहे आप बिहार के हैं, कहीं के में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो दोस्तों इसी के साथ अलविदा लेता हूँ और आप अपना अच्छा ध्यान रखें और इसकी पूरी की पूरी हायरार्की को समझें। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।